नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, अगर आप न्यूज के हिसाब से देखें तो आज ढाई, इनफैक्ट तीन बजे, तीन बजे के बाद से कमेंट्री के हिसाब से बाजार बहुत पॉजिटिव हो गया है। जो भी इनिशियल कमेंट्रीज आ रही हैं, इनिशियल संकेत आ रहे हैं, वो ऐसे आ रहे हैं कि मार्केट अब एक बड़ी रैली देने के लिए तैयार हो रहा है। हालांकि ब्रॉडर बेस मार्केट में जान नहीं है, स्टॉक्स लेवल पे कंटिन्यू पिटाई चल रही है, उसके पीछे का रीजन है उसकी अर्निंग्स। लेकिन यहां पे एक न्यूज तो मैंने आप सभी के साथ शेयर करी जस्ट साढ़े तीन बजे के समथिंग या साढ़े चार बजे, मुझे याद नहीं है, कि रशिया की तरफ से जो एक कहीं ना कहीं प्रॉब्लम सॉल्व होती हुई दिख रही है, उन्होंने प्रस्ताव रखा है हायर लेवल का बात करने के लिए यूएस को। अगर उनकी तरफ से रिस्पॉन्स आता है, अगर बात होती है, अगर जैसा कि मार्केट को लग रहा है कि बात होगी तो ये जो इन्फ्लेशन है वो धीरे डाउन हो सकता है, ये सब कुछ होता है तो मार्केट के लिए इससे अच्छा कुछ भी नहीं है। और फाइनली अभी जो मैं आप सभी के साथ शेयर कर रहा हूं वो ग्लोबली था, ये हमारे बाजार के लिए आरबीआई की तरफ से कुछ इंपॉर्टेंट कमेंट्री आते हुए दिख रही है जो मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं अभी के सेशन में। तो चलिए बिना किसी देरी के आपके साथ शेयर करता हूं कि क्या हो रहा है और क्या है जो न्यूज जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं अभी। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बताऊं, काफी सारी कहीं ना कहीं न्यूज आती हुई दिख रही है जो अभी आपके साथ शेयर कर रहा हूं और ये सारी की सारी आफ्टर मार्केट आ रही है। तीन बज के चौवन मिनट से यानी थ्री फिफ्टी फोर से ये न्यूज आना स्टार्ट हुई है। तो आरबीआई की तरफ से पहली Statement, पहली हेडलाइन जो है वो ये है, आरबीआई से supply responses in the economy are gaining strength in India, यानी कि सप्लाई जो है वो बढ़ रही है, वो बढ़िया हो रही है, स्ट्रेंथ हो रही है। और ये बुलेटिन की तरफ से तो मैं आपको बता दूं, ठीक है। Next, RBI domestic micro economic outlook resilient but sensitive to formidable global headwinds, यानी कि जो डोमेस्टिक माइक्रो इकोनॉमिक आउटलुक है वो तो तंगड़ा दिख रहा है, बट थोड़ी सी ये प्रॉब्लम दिख रही है। Rural demand is muted but more recently picking up traction, तो जो रूरल डिमांड है वो थोड़ी शांत है अभी, बट अभी जो दिख रहा है वो ऐसा कि वहां पे भी अट्रैक्शन हो रहा है, यानी कि वहां पे भी तेजी बन रही है। RBI bulletin, lead indicators of economic activity point to sustained resilience of the Indian economy. तो इंडियन इकोनॉमी के हिसाब से तो सब कुछ अच्छा रहने वाला है, बट आरबीआई ने कहा है external demand remains a weak spot in the face of accentuating global economic slowdown. तो जो अभी एक्सटर्नल यानी कि जो एक्सपोर्ट रिलेटेड है वो अभी भी थोड़ी सी प्रॉब्लम वाली बात है। तो अब आपको स्टॉक्स लेवल पे समझना होगा ये क्या मतलब बनता है इन सब चीजों का।
एक्सपोर्ट रिलेटेड वही स्टॉक है जो आपके लिए अभी गिरते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि भाई बाजार को सबसे ज्यादा सब कुछ पता रहता है, वो पहले से ही फ्यूचर को डिस्काउंट करता है। अब देखिए एक्सपोर्ट रिलेटेड स्टॉक कौन से हैं, मैं आपको एक चीज बताऊं, अगर आप इन स्टॉक्स में अभी निवेश करते हो तो ये एक्सपोर्ट रिलेटेड प्रॉब्लम भी खत्म होंगी। देखिए सब लोग कह रहे थे अमेरिका के बाजार में पिटाई पिटाई, हम लोग आए 17,300 से 18,300। नेस्डेक की बात करें तो वहां बड़ी तेजी बनी है और डाउ जोन्स की बात करें तो 10% से ज्यादा की रैली बनी, क्योंकि 30,000 का लो देखा आपने 33,500 पे है, तो मोर देन 10% भागे। तो जो गिरता है ना वही भागता है। अब एक्सपोर्ट रिलेटेड जो प्रॉब्लम चल रही है वो किन स्टॉक्स के लिए है? फार्मा से कुछ बड़े नाम बताता हूं मैं आपको पहले, उसके बाद अलग लेवल पे बताऊंगा। एक आपका है ग्लैंड फार्मा, एक्सपोर्ट लगभग 80% के समथिंग है। डिवीज लैब, जिसपे मैं बहुत बुलिश हूं और लॉन्ग टर्म के लिए हमारी होल्ड है और बाय की रेटिंग दे रखी है, और आपको मैं बता दूं इसका 85% एक्सपोर्ट से आता है रेवेन्यू, तो ये एक प्रॉब्लम में है। ट्राइडेंट को लेकर काफी सारी प्रॉब्लम्स रहती है लोगों के बीच में, काफी गिर गया है ये स्टॉक, इसको लेकर काफी सवाल है। ट्राइडेंट का भी मैक्सिमम रेवेन्यू लगभग यूएस से आता है, तो ये भी एक प्रॉब्लम का विषय है, इसकी वजह से गिरावट हो रही है। आप, आप देखेंगे तो मैक्सिमम फार्मा स्टॉक्स जो हैं वो यूएस में एक्सपोर्ट करके पैसा बनाते हैं। इप्का लैब की भी अराउंड अराउंड 70% रेवेन्यू जो है वो एक्सपोर्ट करके आता है। तो ये सारे कुछ ऐसे स्टॉक हैं जो एक्सपोर्ट रिलेटेड हैं जिससे इन्हें प्रॉब्लम हो रही है। लेकिन अगर आप इनमें से कोई स्टॉक चुनते हैं जो आपको बहुत अच्छा लगता है, क्वालिटी अच्छी लगती है, तो वहां पैसा आपका डेफिनेटली बनेगा। अगर मैं आपके साथ इंडियन मार्केट के हिसाब से बात करूं तो अभी करंटली एक दो दिन के हाल देखें तो अभी करंटली Dow futures 200 points up है, जो सुबह 70-80 पॉइंट डाउन थे, अभी वो 200 पॉइंट्स अप ट्रेड कर रहे हैं। निफ्टी हरे निशान में ट्रेड कर रही है, लगभग 30 पॉइंट्स एसजीएक्स निफ्टी आपको हरे निशान में दिखेगी इस समय। और अगर मैं रुपए की बात करूं तो वहां पे अभी 0.05 पैसे की कमजोरी देखने को मिल रही है, तो वो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर मैं आज की मार्केट का हाल बताऊं, जो मैं बता चुका हूं, बेकार में वीडियो बढ़ाने का मतलब नहीं बनता, शॉर्ट में बता दें 660 शेयर्स पॉजिटिव थे, 1306 शेयर्स नेगेटिव थे एनएसई पे, और ये सिलसिला कंटिन्यू हो रहा है। इंडेक्स लेवल पे चाहे मार्केट बढ़ रही है, लेकिन स्टॉक्स लेवल पे मार्केट में तेजी नहीं है। बहुत ही ज्यादा आपको स्टॉक स्पेसिफिक होना पड़ रहा है। यहाँ पे कभी H D F C twins Nifty को खींच देते हैं ऊपर, कभी IT stocks ऊपर खींच देते हैं, तो कभी अकेला एचयूएल और रिलायंस ऊपर खींच देता है। बाकी ब्रॉडर बेस मार्केट में आपके लिए मंदी ही चल रही है। यहाँ पे मैं आपके साथ कुछ अपडेट देना चाहूंगा। एक आईआरएफसी जो कल ही हमारा पहला टारगेट आ गया, आज गिरा है, निश्चिंत बने रहे, अभी ये ऊपर ही दिखाएगा। जब तक 26 के ऊपर है तब तक बने रहिए और फ्रेश एंट्री भी लीजिए 26 के जितने पास आए उतने ज्यादा। पॉलिसी बाजार 375 पे आपको बाय कराया था, 395 का पहला टारगेट था, 420 टू 440 का दूसरा था। अभी पहला टारगेट डन, 402 पे क्लोजिंग दी है आज, तो यहां पे टारगेट डन है। डिलीवरी का स्टॉक कल मैंने आपके साथ शेयर करा था, क्योंकि इसमें कल यानी 19 नवंबर को लॉक इन पीरियड्स एंड हो रहा है, इससे पहले आज गिरावट है और मंडे को भी गिरावट हो सकती है। तो ये कुछ स्टॉक्स थे जो आपको नजर में रखने चाहिए। Thank you so much for watching this video, have a great day.